नमस्कार आप देख रहे हैं सिवान नेवज और मैं हूँ अमित और आज इस विशेस अंक में हम दिखाएंगे बाड़ विस्ताफितों का दर्द किस तरह बाड़ की विभीसिका ने लोगों का जीना हराम कर दिया है लोग इस बाड़ की विभीसिका से दो चार हो रहे हैं और ये छेतर है गुरिया कोठी विधान सवा छेतर का खुस हाल डुमरी जहां पे बाड़ इस कदर तबाही मचाया है कि लोग दरदर भटकने के लिए मजबूर हैं आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह बाड़ का पानी लोगों के घरों में घुस चुका है और लोग घर छोड़कर पलायन कर चुके हैं हम आपको दिखा रहे हैं तस्वीर किस तरह इस घर में बाढ़ का पानी कमर भर घुश चुका है जिसके बाद इस घर को बंद करके इस घर के लोग नहर पे जिन्दगी बसर करने के लिए मजबूर है अब आपको हम दिखाते हैं किस तरह लोग इस बाढ़ से निकलने की जद्दो जेहत कर रहे हैं आप देख सकते हैं तस्वीरों में कैसे कमर भर पानी बह रहा है और हम भी अभी पानी में ही खड़े हुए हैं सरकार लाख दावे करती है कि हमने अच्छा सासन दिया है लोगों को बहुत सारी सुविधाएं मिल रही है सुसासन की सरकार है नितिश कुमार सुसासन का दम वरते हैं लेकिन जब हकीकत जब कोई आपदा आती है तो सुसासन की पोल खुल जाती है आप देख सकते हैं कैसे सुसासन की पूल खुल रही है और ये पानी सडकों पे जा रहा है आईए मेरे साथ एक आदमी है जो अभी निकलने की जद्दो जेहद कर रहे थे और इस बाढ़ के पानी में गिर गया है हमने इन्हें बचाया है बात करते हैं से अब अपना नाम बताईए लाल बादुर कब से ये बाढ़ हाई हुई है दस दिन हो गया इधर कहा जा रहा है इधर एक मिनुटे कर तो ये थे लाल बाबु इस गाउं के जो बताय रहे थे कि दस दिनों से बाढ़ हाई हुई है और य ये पानी आपको बता दें कि गुपाल गंज के गंडक नदी का पानी है जो देवापूर में बान तूटने के बाद इधर के इलाकों में प्रवेस कर चुका है और ये इलाका सिवान का सुदूरवर्ती इलाका है यानि सबसे पुरवत्तर इलाका है जो पिछड़ा भी माना ज आता है विकास की दृष्टी से और यहां के जन प्रतिनेधी यहां के प्रसासन के तरफ से लोगों का कहना है कोई विवस्ता नहीं है बस एक नाओ की विवस्ता है जिससे लोगों को निकाला जा रहा है अब देख सकते हैं तस्वीरों में कैसे लोग पानी से निकलने की आ रहा है और यह सूचने वाली बात है कि सरकार सुशासन का दम्भ वरती है लेकिन जब कोई आपदा आती है तो धरातल पर बिल्कुल फैलियोर दिखती है सरकार क्योंकि जब भी बाड़ हो या फिर अभी चल रहा करोना महमारी हो जिसमें सरकार की बद इंतजामी और उसकी ब्यवस्था का काला चिठा खुलता हुआ दिखाई देता है यह जो इलाका है यहाँ पर लोग अच्छी खासी जीवन बसर कर रहे थे जीवन जी रहे थे लेकिन अचानक आए बाड़ ने सभी के आशियाने उजार दिये हैं लोग छतों पे फंसे हुए हैं लोग घरों के जिने के लिए विवस हैं हम आपको वो भी दिखाएंगे कि कैसे लोग नहर पे जिन्दगी नार्कियस जीवन जी रहे जहां ना खाने के का ठीक है ना पीने के शाह पाने के विवस्ता है लोग जैसे तैसे दीन काट रहे हैं और बाड़ को खतम होने का इंतजार कर रहे हैं हलाकि बाढ़ आये हुए तीन से चार रोज ही हुआ और देखिए यहाँ पर जो रोड है यह जिस सड़क पर हम खड़े हैं यह पीज सड़क है और इस पर पानी का बहाओ इतना है कि यह सड़क कट गया है और लोग लोग टापू पर जीने के लिए बिवस हैं यह पूरा इला यह जो चाचा थे वो आने का प्रयास कर रहे थे लेकिन यह धारा इतनी तेज है यह पानी का बहाओ इतना तेज है कि उन्हें वापस लोटना पड़ा और जो यहां के कुछ युवा हैं जो बच्चे हैं वो भी लगातार पानी में है और निकलने कोसिस कर रहे हैं लोग करती है कि हम आपदा से निपटने के कोशिश कर रहे हैं लेकिन यह तस्वीरे उसकी पोल खोलने के लिए काफी है गाओं के लोग नाओ की मांग कर रहे हैं लेकिन प्रशाशन द्वारा मात्र एक नाओ दिया गया है और इधर तीन चार पंचायत बाढ़ की पानी में कर रहा हूं तो मेरे पीछे लोग चिला रहे हैं कि हमें नाओ नहीं मिला है और नाओ के लिए प्रशाशन से दूर से ही आवाज लगा रहे हैं क्योंकि वे इधर नहीं आ सकते हैं क्योंकि पानी का बहाओ काफी तेज है आप तस्वीरों में आपने तस्वीरों में साफ और आइयो बात करते हैं इस बाबु से आओं क्या नाम है तुम्हारे अजाद अल्ली कपसे ये बाढ़ हाई यह 25 तारीक से आई यह वे इसके पहले भी अपने जिवन में कभी बाढ़ देखा था जी नहीं देखे तें पहली बार पहली बार पहली बार इतना पानी है घर कहां षाव से पास भश्य को एकिन करा रहे हैं अभी के बंदते हैं कि ततुने लोग में एफें निकालने के लिए खाने पीने के क्या वे अपना किसी ने पूछा आके कि खाना अब लोग खाया है कि नहीं अभी कोई नहीं आया कुछने कोई नेता कोई प्रसासन का आदमी कोई अधिकारी हम लोग को नहीं मालूम है बड़े लोग जानते हैं कब खाये थे आकरी बर खाना अभी तो खा कर रहा है सुबह ठीक है तो यह थे यह था एक लड़का आजाद अली जो बता रहा था कि एक ही नाव है इस पूरे पंचायत के लिए और लोग अभी अपने अपने घरों में फंसे हुए हैं मेरे पीछे देख रहे हैं होंगे कि किस तरह यह सड़क है जो जिस पे पानी चड़ा हुआ है यह मुख्य सड़क है यह पीच सड़क है लेकिन बाढ़ का पानी इस कदर है कि यह सब कुछ डूबोने के लिए उतारू दिख रहा है और लगभग डूबो चुका है देखिए कैसे उस बच्चे को तैर के इस सड़क को पार करना पड़ रहा है क्योंकि पानी काफी तेज है वहाँ पे वो डूबते डूबते भी बचा है और वो तैर कर वहाँ पहुचने की कोसिस कर रहा है यह जो बिजली का खंबा है उसको पकड़ कर वो जाने की कोसिस कर वहाँ पर और वो पानी भी देख रहा है कि कितना पानी है लेकिन वहाँ उसके गर्दन के उपर तक पानी है हम उधर नहीं जा सकते हैं विवस्ता है क्योंकि हम भी उधर डूप सकते हैं लोग उधर से अवाज लगा रहे हैं लेकिन हम जा नहीं पाएंगे क्योंकि यहाँ प वो कह रहे हैं कि आये हमारे दुख दर्द को दिखाईए क्योंकि आवाज उपर तक जानी चाहिए और प्रसासन हमेशा से ये दम भरते रहता है ये सरकार दम भरते रहती है कि हमने सब कुछ इस राज्य में ठीक कर लिया है लेकिन ये जब आपदा आती है अभी आपने करोना को लेकर देखा होगा ये फिर ये बाढ़ है बाढ़ में सारा सुसासन फेल दिखाई देता है और ये जो लोग है जिन जन प्रतनीधियों को अपना कीमती वोड देकर जिदाते हैं वो भी इस दुख की घड़ी में अभी गायब दिख रहे हैं लोग वहां से चिला कर कह रह है हम यहां पे लोग बिमार हैं लोगों की तवियत खराब है लेकिन अभी तक मात्र एक नाओ वह अभी छोटी नाओ यहां पे विवस्था की गई है जिससे लोगों को निकाला जा रहा है वो लोग दूर से ही अब आने की कोशिस में लगे हुए हैं कि ताकि हम लोगों से बात कर पाएं वो देखिए किस तरह लड़के चलके आ रहे हैं अपना जान जोखिम में डालके आना सुरू कर चुके हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि हमसे बात करें देखिए कितना गहरा पानी है देखिए वो एक लड़का डूब गया और फिर वो किसी तरह तैर कि हम लोगो में बनाते हैं कि बाढ़ बाढ़ बिहार में कश्टकारी जीवन जीने के लिए लोगों को बाध ह hike करती है क्यों नहीं बाढ़ कि समस्या से हमेशा के लिए निजात पाया जा सके कि आई ये बाध करते हैं कि बच्चों से सबसे पहले नाम बताइए अपना मेरा नाम जीत्तु कुमारसा है कब से यह बाढ़ाई हुई है और क्या कितनी परिशानी हो रही आप लोग को परिशानी तो बहुत है 25 तरी को बाढ़ाई हमारे गाह में अज 27 तरी हो गया इधर कितना गाहों डूगा है अपना यह मुसेरी पूरा ही मुसेरी बताया जा सकता है कि दूग चुका है तुसी हाल डूमडी भी इसके बगों यह बताई टोला भी है कि पानी चला गया है और इधर बाहर मतलब खेत में यह जो सड़क है यह पीस सड़क है इस पे कितना फीट पानी बहरा है अब तो आप देखें नहीं यह कम से कम पांच फीट पानी बहरा है मतलब इसमें आदमी डूब सकता है यहां से निकलने के लिए प्रशासन द्वारा कोई व्योस्ता की गई है की गई है पर एक नाव है और बताया गया है दो जो भी है कॉल एक नाव आया आप देखें तो एक नाव है पूरा उधर से आद एक लेडिस को लेकर आए उधर घुमा कर वहां पर छोड़े उसको इधर एक भाई जा रहा था उसको छोड़े दो चार लोगों ऐसे ही मतलब यह सिरियस है उन लोग को निकाला जा रहा हां सिरियस है और जो जिनको दावा वीरों चाहिए उनके लिए और वाकी तो आम पॉ है तो यह को चाहते हैं कि जो होता है हमें तो खेर पाते हैं इसने में बान में क्या होना कीवतु घरत रहां है कि क्या चाहिए आपको हमें बस और एक-दो नाउं का वेवास्ता हो जifs और समानों मी अब है तक किसी यह नहीं जै रहा है Alay Technos कि जो लोग गरीब हैं जिनके पास खाने के लिए नहीं है उनके लिए ये जो लोग नहर पे रह रहे हैं इनके लिए कुछ किया जा रहा है कुछ नहीं किया जा रहा है कोई आया था आपके पास आपका जो कली आय था लो कली गो I ए-था लो कुछ व हिवे खाया है नहीं नेहीं नहीं कोई नहीं है क evac уже कर रहे थे हैं कि कैसे यहाँ पर दो नाव की गोष्णा की गई गई किया अबर नेविल क Urkel करा या प्रसातसंद्वारा लेकिन एक ही नाव यहाँ पर उपलवद कराई गई जिसके बाद यहाँ से लोगों को निकालने का सिलसिला काफी धीमा है लोग चाते हैं कि उन्हें निकाल कर सुरक्षित अस्थानों पे ले जाया जाए और उन्हें खाने पीने की भी विवस्थादी जाए लेकिन इन लोगों ने जैसे बताया कि अभी तक खाने की शुद्ध किसी ने नहीं लिया है नहीं प्रशाशन द्वारा किसी परकार की राहत समगरी पहुचाई गए नहीं किसी जनपरतिनी थे ने अभी तक राहत पहुचाया है कल हम भी इस छेतर में थे और हम लोगों ने देखा कि यहां के से कुछ जनपरतिनी थी लोगों को रहने के लिए नहर पे जुग्गी बनाने के लिए तिरपाल का वितरण कर रहे थे लेकिन उससे वो नकाफी है इन बाढ़ पीडितों के लिए क्योंकि जब भोजन पेट में नहीं रहेगा तो फिर तिरपाल से क्या फायदा अबरिक हाउस पोटक विबिन आर्टिफिसियल दिवाल भुकंप रोधी फायर रजिस्टेंस लाइट वेट इस्पेस सेविंग इको प्रेंडली गर्व कम खर्च और कम समय में बनवाए जीतें द्रदुबे से बढ़ा से बढ़ा हॉल बीना पीलर के तेयार मातर पंदर द दिनो में